Hello everyone, myself Neerja Singh, welcome to online biology classes. Last lecture में हमने phylum प्रोटोजोआ यानी संघ प्रोटोजोआ की डिटेल स्टडी की थी। Phylum प्रोटोजोआ को अगर हम देखें तो इसे हम जगत प्रोटिस्टा यानी कि किंगडम प्रोटिस्टा के अंतर्गत पढ़ते हैं। किंगडम प्रोटिस्टा ये आर एच विटेकर के फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन या पाँच जगत के वर्गीकरण के अंतर्गत रखा गया है। इस लेक्चर में हम Phylum Porifera को डिस्कस करेंगे। Phylum Porifera जो है वो जंतु जगत या एनिमल किंगडम के अंतर्गत वर्गीकृत पहला आपका संघ या फाइलम है, ठीक है। तो यहाँ पे जंतु वर्गीकरण जगत है या कह सकते हैं एनिमल किंगडम है, यह और विटेकर के फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के अंतर्गत ही क्लासीफाई किया गया है। तो सबसे पहला फाइलम अगर हम देखें एनिमल किंगडम यानी जंतु जगत में, तो ये आपका आएगा Phylum Porifera, जो कि आपके अकशेरुकी जंतुओं का फाइलम है या इनवर्टिब्रेट या हम इन्हें नॉन कॉर्डेट्स भी कहते हैं, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। तो संघ पोरीफेरा या फाइलम, इसे देखें तो अगर नाम को अगर दो पार्ट में डिवाइड करें तो ये पोरी और फेरा में टूटेगा। पोरी यानी पोर का मतलब होता है छिद्र, फेरा मीन्स होता है बियरिंग या धारण करने वाले। तो इस संघ में, इस फाइलम में हम ऐसे एनिमल्स को पढ़ते हैं जिनके शरीर में असंख्य यानी बहुत सारे पोर्स या छिद्र पाए जाते हैं, यानी छिद्र युक्त जंतु या पोर बियरिंग एनिमल्स को हम इस संघ में पढ़ेंगे। अब Phylum Porifera का नामकरण यानी ये जो टर्म पोरीफेरा है ये रॉबर्ट ग्रांट नामक वैज्ञानिक ने 1825 ईस्वी में दिया था। इलियास नामक वैज्ञानिक ने 1765 में इनके एनिमल नेचर के बारे में पता लगाया, यानी कि इन इनमें जंतु प्रकृति पाई जाती है <clears throat> इसके बारे में बताया। हम पोरीफेरा फाइलम फाइलम के अंतर्गत मेनली स्पंजेस की स्टडी करते हैं, यानी इन्हें हम कॉमन नेम से या कॉमनली स्पंज के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इनके शरीर में असंख्य छिद्र हैं तो इन्हें छिद्रयुक्त जंतु कहते हैं या पोर बियरिंग एनिमल्स भी कहते हैं। अब इसमें स्पीसीज देख लें तो इसमें लगभग 5000 स्पीसीज स्पंजेस की अभी तक ज्ञात हैं, यानी कि नोन है। अगली है पैराजूलॉजी। पैराजूलॉजी जो है वो स्पंजेस की स्टडी को या अध्ययन को हम पैराजूलॉजी कहते हैं। The study of sponges is parazoology, ठीक है।
अब हम आवास देखें, यानी ये कहाँ पे पाए जाते हैं, हैबिटेट या आवास। तो सभी स्पंज जो हैं वो जलीय हैं यानी एक्वेटिक हैं, एक्वेटिक हैं यानी पानी में मिलेंगे। पानी में भी आपके ज़्यादातर मोस्टली जो स्पंज हैं वो जलीय हैं, वो भी कैसे, समुद्री जलीय यानी मराइन वाटर में मिलते हैं। मोस्टली जो आपके स्पंज होंगे वो समुद्री जल में मिलेंगे, लेकिन कुछ स्पीसीज, कुछ जातियाँ इनकी स्वच्छ जल में भी पाई जाती हैं, ठीक है। तो स्वच्छ जल की स्पीसीज़ को हम डिस्कस कर लेते हैं और समुद्री जल में पाई जाने वाली भी स्पीसीज़ को हम डिस्कस कर लेते हैं। तो ये स्पंजिला है जिसे हम स्वच्छ जलीय स्पंज के नाम से जानते हैं, यह डायग्राम है इसका, ये स्वच्छ जल में पाई जाती है, ठीक है। दूसरा देखें समुद्री यानी मराइन स्पीसीज जो कि समुद्री जल में मिलती है वो है Leucosolenia, Sycon, Hyalonema and Euspongia. यहाँ पे देखिए ये सारे डायग्राम हैं इनके। ये डायग्राम जो है ये क्लैथरीना स्पंज का है, ये यूस्पॉन्जिया का डायग्राम है, साइकन का डायग्राम आपको नीचे मिल जाएगा, ठीक है। तो ये सभी कित कैसी हैं, ये सभी मराइन स्पीसीज हैं, समुद्री जल में पाई जाएंगी। आगे बढ़ते हैं, अब इनका शारीरिक संगठन देखें, यानी बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, शारीरिक संगठन किस प्रकार का है। तो इनके शरीर में कोशिका स्तर का यानी cellular level of body organisation पाया जाता है। यानी शरीर जो है कई सारी कोशिकाओं का बना है, लेकिन कोशिकाओं ने अभी तक मिल करके संगठित होकर ऊतक का, टिश्यू का निर्माण नहीं किया है। तो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन हम सेलुलर लेवल का लिखेंगे, लेकिन अभी भी टिश्यू का निर्माण, ऊतक का निर्माण नहीं हुआ, ठीक है। सभी स्पंजेस कैसे होते हैं, बॉडी सेल सेलुलर यानी कि कोशिका की बनी है और कोशिकाएं बहुत बहुत सारी हैं, तो हम इसे कहेंगे मल्टी सेलुलर हैं, ठीक है। यहाँ पे कई सारी कोशिकाएं हैं, लेकिन कोशिकाओं ने ऊतक का निर्माण, टिश्यू का नहीं किया है। नेक्स्ट स्टेप में यही चीज़ें हैं, स्पंज में टिश्यू का निर्माण नहीं होता है, टिश्यू यानी ऊतक अनुपस्थित होते हैं, और लेकिन इनकी जो कोशिकाएं हैं, कई सारी कोशिकाएं पाई जाती हैं, इनमें श्रम विभाजन देखा जाता है। यानी यहाँ पे जितनी सेल्स मिलती हैं सब में सब हर कोशिकाओं का, हर सेल का अपना कार्य बटा हुआ है। यहाँ डिवीज़न ऑफ लेबर देखने को मिलता है, जो जितनी भी यहाँ पे कोशिकाएं मिलती हैं।
अब कुछ स्पंज ऐसे होते हैं जो अकेले रहना पसंद करते हैं, यानी कुछ अकेले होंगे और कुछ कैसे होंगे, समूह में कॉलोनी बना के रहते हैं, ठीक है। तो ल्यूकोसोलिनिया, ये जो डायग्राम आपको दिख रहा है ये ल्यूकोसोलिनिया का है और ये कैसे हैं, ये समूह में रहते हैं, जिन्हें हम हिंदी में निवही कहते हैं या कॉलोनियल हैं, ठीक है। नेक्स्ट, ये आपका साइकॉन है या इसे स्काइफा भी कहते हैं, ये एकल स्पंज है, ठीक है, ये सोलिटरी है, अकेला रहता है। आगे देखें तो सभी स्पंज यानी जो एडल्ट स्पंज होते हैं, वयस्क लिखा मैंने कि ये वयस्क, सभी वयस्क स्पंज जो, जो होते हैं वो स्थानबद्ध होते हैं। स्थान, स्थानबद्ध का मतलब होता है एक जगह एक स्थान में स्थिर रहते हैं। ये किसी हार्ड या कठोर वस्तु से मेनली कह सकते हैं चट्टानों से पानी के अंदर चिपक जाते हैं और वहीं पे अपनी पूरी जीवन अवस्था बिताते हैं, ठीक है। तो हम कह सकते हैं all adult sponges are attached to submerged rocks और अदर हार्ड सबस्ट्रेटम, ठीक है। अब स्पंज में सममिति यानी सिमिट्री देख लें कि इनकी बॉडी को किसी तल से काटने पे इनके बराबर राइट और लेफ्ट पार्ट डिवाइड होते हैं या नहीं। तो मेनली जो होते हैं स्पंजेस को असममित लिखा जाता है, एसिमेट्रिकल लिखा जाता है, यानी इनके बॉडी में सममिति नहीं पाई जाती। लेकिन कुछ एग्जाम्पल्स हैं, कुछ हैं जिनमें अरीय सममिति भी देखने को मिलती है, क्योंकि जब भी फाइलम पढ़ रहे हैं तो इनमें जितने भी जंतु आ रहे हैं उन सब के बारे में हम सामान्य लक्षण पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं। तो कुछ ऐसे भी होंगे जिनमें अरीय सममिति मिलेंगी, लेकिन मोस्टली ज़्यादातर जो स्पंज हैं वो कैसे हैं, असममित हैं, उनमें कोई भी सममिति नहीं मिलती, हम उनके शरीर को कहीं से भी बराबर भागों में नहीं काट सकते, तो हम उन्हें असममित या एसिमेट्रिकल कहते हैं। आगे देखते हैं बॉडी वॉल यानी देह भित्ति। तो ये सामान्य डायग्राम है आपका साइकॉन का। इसमें देखिए देह भित्ति मानी ये बाहर का पार्ट और उसके बाद अंदर की लाइनिंग। अगर इसको कट कर दें इस प्रकार से तो इस प्रकार से हमें ये लेयर्स देखने को यानी ये परतें देखने को मिलेंगी, ठीक है। ये बाहर वाली ये परत है और यहाँ जो कोशिकाएं दिख रही ये आंतरिक परत है, ठीक है। तो अगर हम देखें देह भित्ति, तो देह भित्ति दो परतों से मिलकर यहाँ पे बनी होती है। तो जो बाहरी परत होती है उसे हम एक्टोडर्म कहते हैं और जो आंतरिक परत होती है उसे हम एंडोडर्म कहते हैं, ठीक है। आगे देखें इन दोनों परतों यानी कि ये बाहरी एक्टोडर्म और ये अंदर की एंडोडर्म, इसके बीच में एक बीच में परत पाई जाती, मध्य में एक परत मिलती है जो कि जिलेटिन जैसे चिपचिपे पदार्थ की बनी होती है। यह अकोशिकीय परत है, कोशिका की बनी हुई नहीं है, लेकिन एक चिपचिपी परत मिलती है जिसे हम मीजेनकाइम के नाम से जानते हैं। तो मीजेनकाइम इसकी बाहरी और अंदर की परत यानी एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच में एक मिडल में एक लेयर मिलती है जो जिलेटिन की बनी होती है, अकोशिकीय होती है और जिसे हम मीजेनकाइम के नाम से जानते हैं। आप इस डायग्राम को देखिए, ये सबसे बाहर की परत है एक्टोडर्म, ये एंडोडर्म और ये बीच में येलो कलर की जो आपकी परत है यही मीजेनकाइम है, यही आपकी मीजेनकाइम है, ठीक है। आगे देखिए एक्टोडर्म, एक्टोडर्म को हम पिनाकोडर्म के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पे स्पेशलाइज्ड नाम है जो इसी किंगडम में, सॉरी इसी फाइलम में मिलेगा, ठीक है। तो एक्टोडर्म को हम पिनाकोडर्म के नाम से भी जानते हैं और इस स्तर को यानी इस परत को, पिनाकोडर्म को जो परत है इसको बनाने वाली जो कोशिकाएं होती हैं, इनमें जो कोशिकाएं यानी सेल्स मिलती हैं उन्हें हम पिनाकोसाइट्स कहते हैं, ठीक है। तो एक्टोडर्म सबसे बाहरी आउटर लेयर जो होती है उसे हम पिनाकोडर्म्स भी कहते हैं, ठीक है। और इन पिनाकोडर्म को, अ, में जो कोशिकाएं सेल्स मिलती हैं उनको बनाने वाली सेल्स को हम पिनाकोसाइट्स कहते हैं, ठीक है। इसी तरह से एंडोडर्म जो इनर लेयर होती है उन्हें हम कोइनोडर्म के नाम से भी जानते हैं और कोइनोडर्म के अंदर जो सेल्स या उनको बनाने वाली लेयर्स में जो सेल्स मिलती हैं उन्हें हम कोइनोसाइट्स या कॉलर सेल्स के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। इनका ऐसी संरचना है, स्ट्रक्चर है, इसीलिए हम इन्हें कोइनोसाइट्स को कॉलर सेल्स भी कहते हैं, ठीक है। तो इस आधार पर इनकी कह सकते हैं बॉडी वॉल या देह भित्ति जो है आउटर इनर दो परतों से बनी है, इसीलिए हम इन्हें द्विकोरकी या डिप्लोब्लास्टिक जंतु कहते हैं। आपको शुरू में बताया था कि दो द्विकोरकी या डिप्लोब्लास्टिक का मतलब होता है कि इनके, अ, शरीर में, अ, का निर्माण दो जनन स्तर से यानी दो जर्म लेयर से हुआ है, ठीक है। तो दो, जिनके शरीर में दो ही जर्म लेयर मिलेगी, एक्टोडर्म, एंडोडर्म, यानी मीजोडर्म एब्सेंट है अभी, ठीक है। तो बाह्य त्वचा और आपकी अंतः त्वचा मिल रही है लेकिन मध्य त्वचा अनुपस्थित है। तो यहाँ पे शरीर का निर्माण दो ही जनन स्तर से हुआ है, तो इसे हम द्विकोरकी डिप्लोब्लास्टिक कहेंगे। आगे बढ़ते हैं, मीजेनकाइम यानी एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच में जो अकोशिकीय परत मिल रही है जिसे हम मीजोकाइम कह रहे हैं, इसमें बहुत सारी कोशिकाएं होती हैं जिन्हें हम अमीबोसाइट्स कहते हैं। तो अमीबोसाइट्स क्या हो गई, यानी इनके एक्टोडर्म और मीजो सॉरी एंडोडर्म के मध्य में एक जिलेटिन की बनी हुई परत होती है जिनके अंदर कई सारी कोशिकाएँ होती हैं जिन्हें हम अमीबोसाइट्स कहते हैं। अमीबोसाइट्स इसलिए क्योंकि इसका कोई नियमित आकार नहीं है, तो इस आधार पर इनका नाम अमीबोसाइट्स है। और अमीबोसाइट्स के एग्जाम्पल हैं, उदाहरण हैं, तो कौन-कौन से अमीबोसाइट्स मिलते हैं, तो पहला देखिए आर्कियोसाइट्स, हिंदी इंग्लिश में नाम दोनों लिख दिया है। आर्कियोसाइट्स यह वह कोशिकाएँ होंगी मीजनकाइम में जिनको हम कहते हैं ये अविभेदित कोशिकाएँ हैं, अनडिफरेंशिएटेड सेल्स हैं, पूर्ण शक्ति कोशिकाएँ, यानी इनमें क्षमता है, इनमें एबिलिटी है कि ये अन्य कोशिकाओं को, अ, क्या कर सके, जन्म दे सके, अन्य कोशिकाओं का निर्माण कर सके, ठीक है।
They have ability to give rise to new cells ठीक है? तो ये आर्कियोसाइट्स जो कोशिकाएँ, ये बहुत महत्वपूर्ण है इंपॉर्टेंट है, ये मीजेनकाइम में मिलती हैं जो अन्य कोशिकाओं को बनाती हैं। नेक्स्ट देखिए क्रोमोसाइट्स क्रोमो क्रोमो या क्रोमा मीन्स होता है कलर तो ये वर्णक यानी कलर से संबंधित है पिगमेंट से संबंधित है, ठीक है? तो ये रंग प्रदान करती हैं। नेक्स्ट है थीजोसाइट्स। थीजोसाइट्स का कार्य होता है जो भोज्य पदार्थ होते हैं यानी फ़ूड मटेरियल होता है उसको स्टोर करते हैं। क्या करते हैं? संचित करते हैं, संग्रहित करते हैं अपने अंदर, ठीक है, पाचन के बाद। नेक्स्ट अगर हम शेप देखें, ये आपको डायग्राम में ये आप देख लीजिए, सबसे बाहर में एक्टोडर्म, ये इसके अंदर जाएँगे बॉडी के अंदर तो ये एंडोडर्म मिलेगी और ये बीच वाली जो है इसे मीजोग्लिया या मीजेनकाइम भी कहते हैं, सामान्यतः मीजेनकाइम के नाम से जानी जाती है। यहाँ आप देख लीजिए ये आपकी जो एंडोडर्म वाली कोशिकाएँ हैं, जो परत है, इसे हम कोइनोडर्म भी कहते हैं और कोइनोडर्म में जो सेल्स मिलती हैं, कोशिका मिलती हैं, उन्हें कोइनोसाइट्स कहते हैं। ठीक उसी प्रकार से एक्टोडर्म जो होती है इन्हें हम पिनाकोडर्म भी कहते हैं और पिनाकोडर्म में जो सेल मिलती है उन्हें पिनाकोसाइट्स के नाम से जानते हैं। ये आपकी मध्य वाली परत हो गई जिसे हम क्या कहते हैं, मीजेनकाइम, और इसमें बहुत सारे अमीबोसाइट्स पाई जाती हैं। इनमें कई सारे क्या होंगे, कोशिकाएँ होंगी, कंटिकाएँ होंगी, इस प्रकार से नुकीली कंटिकाएँ आपको मिलेंगी, आगे अभी डिस्कस करेंगे। तो इस प्रकार से कंटिकाएँ भी होंगी। तो यहाँ पे कई सारी सेल्स आर्कियोसाइट्स, थीजोसाइट्स और आपको क्रोमोसाइट्स बता दिया। आगे बढ़ते हैं, अब इसका आकार के आधार पे देख लेते हैं। तो आकार इन सद इन संघ के इस जो सदस्य होते हैं वो अलग-अलग डिफरेंट शेप के हो सकते हैं। जैसे कुछ का आकार फूलदान के समान है, वेस के समान है, कुछ नालवत हैं, ठीक है, इस प्रकार से नालवत हैं, ट्यूबुलर, कुछ का आकार प्यालीनुमा है, कुछ यानी कि कप शेप्ड हैं, कुछ क्या होते हैं कलश के आकार के हैं, ऑन शेप्ड। तो डिफरेंट शेप के यहाँ पे एनिमल्स जंतु जो है स्पंजेस देखे जा सकते हैं। शरीर में कंकाल पाया जाता है, आप देखते हैं तो शरीर में कंकाल क्या करता है, इनको सपोर्ट करता है। तो ये किसका बना होता है, या तो कंटिकाओं का, इस प्रकार से मीजेनकाइम जो आपको परत बताया उसमें इस प्रकार से कंटिकाएँ मिलेंगी, इस प्रकार से जो शरीर को के लिए कंकाल का कार्य कर रही हैं, उनको सपोर्ट कर रही हैं। तो या तो कंटिकाएँ मिलती हैं स्पाइक्यूल्स, या फिर तंतु धागे की जैसी रचनाएँ मिलती हैं जिन्हें स्पंजिन तंतु कहते हैं। तो इस प्रकार के कंकाल जो हैं ये पोरीफेरा संघ के सदस्यों में मिलती हैं, ठीक है। अब देखें कि ये जो स्पंजिन तंतु है या कंटिकाएँ हैं तो ये बनी होती हैं कैल्शियम या सिलिका की, ठीक है। तो कुछ कैल्शियम की बनी होती हैं, कुछ सिलिका की बनी होती हैं। अब वह कोशिकाएँ जो कि कह सकते हैं इनका निर्माण करती हैं या कंटिकाओं का निर्माण करती हैं, उन्हें हम स्क्लेरोब्लास्ट कहते हैं। और कई स्क्लेरोब्लास्ट की भी कई सारी टाइप होती हैं, जैसे कि कैल कैल्कोब्लास्ट, सिलिकोब्लास्ट, स्पॉन्जियोब्लास्ट, ठीक है। तो कैल्कोब्लास्ट जो है वो कैल्शियम युक्त आपकी कंटिकाओं का निर्माण करेंगी और आपका सिलिकोब्लास्ट जो है वो सिलिकॉन यानी सिलिका युक्त कंटिकाओं का निर्माण करेंगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, स्पंज की गुहा। अब इसकी आउटर लेयर हमने देख ली, बाहरी परत, अंदर परत देख ली। अगर बीच में देखी जाए तो इस प्रकार से खाली गुहा स्थान होता है, खाली स्थान होता है, एक कैविटी होती है, उसे हम कहते हैं गुहा या कैविटी। तो स्पंज की जो कैविटी है इंपॉर्टेंट है, नाम है जो यही मिलेगी, स्पेशल character इसी का है। तो स्पंज की गुहा को पूछा जाता है स्पंजोसील या पैरागैस्ट्रिक कैविटी के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो स्पंज की गुहा का क्या नाम है? स्पंजोसील या पैरागैस्ट्रिक कैविटी। ये बीच वाली जो गुहा दिख रहा है इसे हम कहते हैं स्पंजोसील या पैरागैस्ट्रिक कैविटी। नेक्स्ट देखते हैं, जैसा कि बता दिया आपको कि इनके शरीर में असंख्य छिद्र होते हैं, न्यूमरस पोर्स होते हैं, छिद्र होते हैं इस प्रकार से, ठीक है। तो इसीलिए इन छिद्रों का नामकरण है, जो असंख्य छोटे-छोटे छिद्र मिलते हैं इन्हें हम ऑस्टिया कहते हैं। ऑस्टिया इनके शरीर में बाहर की ओर बहुत सारे छिद्र होते हैं जिनसे लगातार पानी या जल जो है वो इंटर होते रहता है और शरीर के अंदर इंटर होके इस गुहा से होते हुए एक बड़े छिद्र के द्वारा बाहर निकल जाता है, ठीक है। तो इस तरह से कह सकते हैं कि इनके शरीर में ये ऑस्टिया होगा। ऑस्टिया यानी कई सारे छिद्र मिलते हैं जो कि अनेक हैं, ठीक है, जहाँ से पानी इंटर करता है, प्रवेश, ठीक है। दूसरा हम कह सकते हैं एक बड़ा छिद्र होता है, यहाँ पे डायग्राम में जो बड़ा छिद्र दिख रहा है इसे हम ऑस्क्यूलम कहते हैं, जहाँ से पानी इसकी गुहा से स्पंजोसील से होते हुए बाहर निकल जाता है, ठीक है। तो आप समझ गए कि इस प्रकार से छोटे-छोटे छिद्र या पोर्स के थ्रू, ऑस्टिया के थ्रू पानी इंटर करता है और इंटर करने के बाद इनकी सबसे बीच में जो कैविटी है, गुहा है, यहाँ पे होते हुए एक बड़े छिद्र, एक बड़े पोर से, जिसे हम ऑस्क्यूलम कहते हैं, पानी एग्जिट कर जाता है यानी बाहर निकल जाता है। तो इस तरह से इनके शरीर में लगातार पानी एंट्री करते रहता है और एग्जिट करते रहता है। आगे देख लिए, इस ये बहुत ही इंपॉर्टेंट character है जो कि स्पेशल character है इस फाइलम का, जो और में नहीं मिलेगा, कि स्पंजेस के शरीर में कैनाल सिस्टम पाया जाता है, यानी नलिकाओं का ऐसा इस प्रकार से जाल होगा। इन्हीं नलिकाओं से पानी होता हुआ, जल होता हुआ इस बीच गुहा में होते हुए सबसे बाहर, बाहर बड़े वाले छिद्र से, ऑस्कुलम से होते हुए बाहर निकल जाता है, ठीक है। तो इनके शरीर में कह सकते हैं नाल तंत्र यानी कैनाल सिस्टम पाया जाता है, जिसके माध्यम से क्या होता है, शरीर में सभी उपापचय यानी मेटाबॉलिक एक्टिविटी होती है। मेटाबॉलिक या उपापचय की क्रियाएँ यानी श्वसन की क्रिया, परिसंचरण की क्रिया, उत्सर्जन की क्रिया, ठीक है। तो ये सारी क्रियाएँ आपके रेस्पिरेशन, एक्सक्रीशन, सर्कुलेशन सभी क्रियाएँ जो हैं वो सभी इसी कैनाल सिस्टम या नाल तंत्र के माध्यम से ही होती है, ठीक है। तो इसके माध्यम से क्या होता है, इन्हीं नलिकाओं से होता हुआ क्या होता है, पानी शरीर में लगातार जाता रहता है और निकलते रहता है। तो यहाँ पे आप देख लीजिए नाल तंत्र जो होता है वो कई प्रकार का है। नाल तंत्र इन जंतुओं में कई प्रकार का है। ये साइकॉन प्रकार का आपका नाल तंत्र है। इसमें देखिए ये बीच में गुहा है, प्रोसोफाइल इस छिद्र के लिए कहा जा रहा है, ऑस्टिया सब ऑस्टियम जो है इस छोटा छिद्र है जहाँ से पानी इंटर करेगा। फिर यहाँ वाली जो आपको नलिका जैसी रचना दिख रही है इसे रेडियल कैनाल कहते हैं, फिर यहाँ इनकरेंट कैनाल कहते हैं, और एपोपाइल जो है इस वाले छिद्र को कह रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से इतनी इस प्रकार से इनकी देह भित्ति के मुड़ जाने के कारण इस प्रकार से कैनाल यानी नाल का निर्माण हुआ है। ये हो गई साइकन प्रकार की। इसके बाद नीचे हम देखेंगे ये एस्कन प्रकार की। ये एस्कन प्रकार की सबसे साधारण प्रकार की नाल आ, कह सकते हैं तंत्र जो है कैनाल सिस्टम इनमें पाया जा रहा है। तो नाल तंत्र जैसे ही मैंने बताया कैनाल सिस्टम कई प्रकार का है, एस्कन टाइप का, साइकन टाइप का, ल्यूकन टाइप का और रेगन टाइप का। यहाँ जो रेगन टाइप का आपका कैनाल सिस्टम या नाल तंत्र कहा जा रहा है ये लार्वा में पाया जाता है, इनके इनके एडल्ट यानी वयस्क जंतुओं में नहीं मिलता, ठीक है। <clears throat> एस्कन जो है वो सबसे सिंपलेस्ट प्रकार का है। आगे देखिए डाइजेशन यानी पाचन को देख लेते हैं। पाचन बिल्कुल प्रोटोजोआ संघ के समान ही इंट्रासेलुलर यानी कोशिका के अंदर अंतःकोशिकीय पाचन पाया जाएगा। इंट्रासेलुलर यानी इनसाइड सेल, ठीक है, किसी कोशिका के अंदर फूड वैक्यूल यानी कि खाद्य रिक्तिका बनेगी और उसी में भोजन पचा लिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सेल्स बताई थी, पाचन जो है कोइनोसाइट जिन्हें हम कॉलर सेल्स भी कह रहे हैं, ये विशेष कोशिका है यहाँ पे जो कि जहाँ जिसके अंतर्गत पा, पाचन जो है वो संपन्न होता है, यानी पानी के द्वारा ही भोज्य कण जो है यहाँ पे कोइनोसाइट्स सेल्स द्वारा छान लिए जाते हैं और भोज्य पदार्थों का यहाँ पे पाचन हो जाता है। आंशिक पाचन होने के बाद अमीबोसाइट्स जो सेल्स होती हैं वहाँ ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। अमीबोसाइट्स की जो कोशिकाएँ हैं वो उसमें से भी आपको थीजोसाइट बताई, वहाँ पर भोजन को संचित यानी स्टोर कर लिया जाता है। तो ये सिस्टम है।
नेक्स्ट देखिए, श्वसन यानी रेस्पिरेशन आपको बता दिया, परिसंचरण तंत्र और उत्सर्जन तंत्र और तंत्रिका तंत्र, इनके लिए कुछ खास अंग या, या कोई व्यवस्था नहीं है, इस प्रकार से कोई रचना यहाँ नहीं है। लेकिन ये सभी क्रियाएँ यहाँ पे कैसे होती हैं, विसरण की क्रिया द्वारा, यानी इनके शरीर की सतह से ही विसरण के द्वारा जहाँ इनकी मात्रा ज़्यादा है, ज़्यादा से कम की ओर पानी में इनका गमन हो जाता है। यानी इन्हीं नाल तंत्र की वजह से, इन्हीं कैनाल सिस्टम से ही क्या होता है, पानी के करंट के साथ ही क्या होता है, जैसे ही पानी का करंट आउट हो जाता है, एग्जिट हो जाता है ऑस्क्यूलम से, वहीं से सारा गैस, गैसों का आदान प्रदान और उत्सर्जी पदार्थ बाहर निकल जाते हैं। ठीक है, अब उत्सर्जी पदार्थ की बात करें तो उत्सर्जी पदार्थ यहाँ पे अमोनिया के रूप में होता है मुख्य रूप में। आगे देखिए, सभी स्पंज जो होते हैं वो द्विलिंगी होते हैं, यानी हर्माफ्रोडाइट। द्विलिंगी का मतलब होता है एक ही जंतु में नर और मादा जनन अंग दोनों पाए जाएं तो ऐसे जंतु द्विलिंगी, बाइसेक्सुअल या हर्माफ्रोडाइट कहे जाते हैं। जनन देखें तो दोनों प्रकार का, अलैंगिक और लैंगिक जनन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, दोनों देखे जाते हैं इनमें। अब देख लेते हैं अलैंगिक यानी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन किस मेथड से है। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में मुकुलन या बडिंग होता है, यानी इस प्रकार से जंतु के शरीर से एक बाहर में आउटर आउटग्रोथ निकलती है, इस प्रकार से एक कह सकते हैं वृद्धि निकलती है, जिसे हम मुकुल कहते हैं, मुकुल या बड कहते हैं। ठीक है, तो एक आउटग्रोथ निकलती है जो कि मैच्योर होने के बाद मुख्य शरीर से कटकर अलग हो जाती है और स्वतंत्र जीव की तरह, स्वतंत्र ऑर्गेनिज्म की तरह अ, अ, अपना जीवन यापन करने लगती है। दूसरा प्रोसेस है विखंडन यानी फिशन। इसका मतलब होता है इस प-, इनका शरीर कई भागों में बट जाए तो क्या हो जाए, हर एक पार्ट, हर भाग क्या है, नए जंतु के रूप में स्वतः बन जाए, तो उसे हम विखंडन या फिशन कहते हैं। नेक्स्ट है जेम्यूल फॉर्मेशन। तो जेम्यूल क्या होती है, इस प्रकार की रचनाएँ होती हैं जो स्पंज के शरीर के, ये शरीर के अंदर बनती हैं। ठीक है, इन जेम्यूल के अंदर क्या होती हैं, आर्कियोसाइट आपको बताया था, जिन्हें हम पूर्ण शक्त कोशिकाएँ कहती हैं, जिनमें विभाजन की क्षमता है, जो नई कोशिकाओं को बनाती हैं। इस प्रकार से जेम्यूल के अंदर बहुत सारी आर्कियोसाइट कोशिकाएँ होती हैं जिनसे और अन्य कोशिकाओं का निर्माण होता है। तो ये जो आर्कियोसाइट कोशिकाएँ हैं ये अन्य कोशिकाओं को जन्म देती हैं। तो जेम्यूल निर्माण के द्वारा, जेम्यूल फॉर्मेशन के द्वारा भी ये अलैंगिक जनन करते हैं। अलैंगिक जनन में क्या होता है, एक ही जीव की आवश्यकता होती है, आपको पता होगा। ठीक है, तो एक ही जीव से अन्य जीव की उत्पत्ति जो है अलैंगिक जनन कहलाती है। नेक्स्ट लैंगिक जनन, यहाँ पे सेक्सुअल।
लैंगिक जनन देख लेते हैं। लैंगिक जनन जो है वो शुक्राणु तथा अंडाणु यानी ओवा या एग के द्वारा होता है, ठीक है। अब ये जो स्पर्म और एग है ये कहाँ बनते हैं? तो ये आर्कियोसाइट कोशिकाएँ जो होती हैं वहाँ बनते हैं, या उनके द्वारा इनका फॉर्मेशन होता है। तो आर्कियोसाइट्स कोशिकाएँ हैं वो शुक्राणु और अंडाणु यानी एग और स्पर्म का फॉर्मेशन करती हैं। जैसे ही ये इनके बॉडी में बन जाते हैं, ये पहली बात तो ये दोनों अंडाणु और शुक्राणु ये अलग-अलग टाइम पे मैच्योर होते हैं, ठीक है। तो ये अलग-अलग टाइम पे मैच्योर होते हैं, तो यहाँ पर निषेचन की क्रिया एक ही स्पंज के शुक्राणु और अंडाणु के बीच में नहीं होती। यहाँ पे दो अलग-अलग स्पंजों के शुक्राणु और अंडाणु के बीच में निषेचन की क्रिया होती है, ठीक है। तो इस प्रकार से जहाँ पे दो अलग-अलग स्पंजों के बीच में निषेचन यानी फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस हो रही है, इसे क्रॉस फर्टिलाइजेशन या परानिषेचन कहते हैं। परा मीन्स दो अलग-अलग जंतुओं के बीच में निषेचन की क्रिया यानी फर्टिलाइजेशन की क्रिया। निषेचन क्या होता है? कह सकते हैं नर और मादा युग्मक के मिलने की क्रिया को निषेचन या फर्टिलाइजेशन कहते हैं। तो यहाँ मेल गैमेट जो है नर युग्मक शुक्राणु है, ठीक है, और यहाँ फीमेल गैमेट यानी मादा युग्मक अंडाणु या एग कहलाती है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको बता दिया कि निषेचन जो है वो परानिषेचन क्रॉस फर्टिलाइजेशन मिलता है। अब यह आंतरिक होता है यानी शरीर के भीतर होगा। पानी में तैरता हुआ शुक्राणु जो है इस प्रकार से स्पंज के शरीर के अंदर आंतरिक निषेचन की क्रिया को संपन्न कराएगा, ठीक है। अगला देख लेते हैं परिवर्धन यानी कि विकास, डेवलपमेंट। अब भ्रूण का जो विकास है जिससे कि एक नया स्पंज या कह सकते हैं न्यू इंडिविजुअल नया जंतु बनेगा, वह कैसा होता है? अप्रत्यक्ष या इनडायरेक्ट होता है। अप्रत्यक्ष या इनडायरेक्ट का, का कहने का मतलब होता है कि इनके जीवन में लार्वल स्टेजेस पाई जाएँगी यानी लार्वा बनेगा, ठीक है। यानी इससे पहले कि एक पूर्ण विकसित जीव बने, ठीक है, फुल फुली डेवलप्ड इंडिविजुअल बने, एनिमल बने, उसके पहले बीच में कुछ इस प्रकार से लार्वा अवस्थाएँ पाई जाती हैं जिसमें चेंजेस आते हैं और उसके बाद ये इस प्रकार से एक कह सकते हैं यंग स्पंज के रूप में डेवलप होता है, ठीक है। तो लार्वा अवस्थाएँ जो पाई जाती हैं इनके जीवन में ये दो प्रकार की हैं, पहले तो एम्फीब्लास्टुला लार्वा और दूसरा पैरेन्काइमुला लार्वा। तो अलग-अलग स्पंजों में किसी में एम्फीब्लास्टुला लार्वा बनता है, किसी में पैरेन्काइमुला लार्वा बनता है। तो इसमें, इसमें संघ में हमने जनरल character यानी सामान्य लक्षण डिस्कस किए। अगले लेक्चर में हम इनके वर्गीकरण को पढ़ेंगे। धन्यवाद।